सवे भवंतु सुखिनः। बुद्ध जयंती पर विशेष पंद्रह। जो गुरु उपदेश के अनुरूप हो ग्रहण करें। संयुक्त निकाय से कुछ पंक्तियाँ। जो स्वयं से प्यार करता है, वह दुष्टता से दूर रहता है। जो बुरे कार्य करता है, उसे कभी आनंद दिव्य सुख की प्राप्ति नहीं होती। यह विचारणीय है कि इस मानव शरीर को त्यागते हुए जीवन के आखिरी क्षण में तुम किसे अपना कहोगे? मृत्यु के बाद तुम्हारे साथ किया जाएगा। शरीर त्यागते हुए हमारे साथ कुछ नहीं जाएगा। पत्नी, पुत्री, पुत्र, सगे संबंधी और मित्र, सोना, अनाज और सभी प्रकार की संपत्ति आदि सभी पीछे छूट जाएंगे। किंतु जब हम इस संसार में होते हैं तो अपने शरीर, अपनी आवाज व अपने मस्तिष्क से जो कुछ भी करते हैं, यही वह कृत्य कर्म है जिसे हम अपना कह सकते हैं। यही वह कृत्य कर्म है जो मृत्यु के पश्चात हमारे साथ जाते हैं। कर्म छाया के समान कभी पीछा नहीं छोड़ते। बुरे कर्म कभी भी छुपाए नहीं जा सकते। सत्कर्मों का कभी नाश नहीं होता और वह हमेशा प्रकट होंगे। अतः सभी अच्छे कर्म करें। भावी समृद्धि का यह खजाना है। इस जीवन में अर्जित सद्गुण अच्छा फल देगा। धम्मपद। हम जो कुछ भी हैं वह सभी कुछ अपने विचारों के परिणाम हैं। व्यक्ति स्वयं पाप कर्म करता है, स्वयं फल भोगता है, स्वयं पाप कर्मों से दूर रहता है, स्वयं पवित्र होता है। कोई भी आदमी दूसरे को पवित्र नहीं कर सकता। जिसके निर्णय और निश्चय सुदृढ़ हैं, जो आलसी नहीं पुरुषार्थी है, वही बोधि पथ पर अग्रसर हो सकता है। लगातार एक छह।